अस्सलाम वालेकुम। sabas best classes में आज हम इंशाल्लाह आपकी रिक्वेस्टेड रेसिपी gond ke laddu बनाना सीखेंगे। बहुत आसान है, बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशियस है और डिलीशियस भी है। और इन Sardiyon के मौसम में मीन्स विंटर सीज़न में आप इसे ज़रूर बनाइए, ख़ुद भी खाइए, बच्चों को भी खिलाइए। तो वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करना। अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो सिर्फ एक बार सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी ज़रूर प्रेस करना ताकि मेरी रेसिपीज़ के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। तो चलिए इसे हम बनाते हैं। इसे बनाने के लिए हम 50 ग्राम बादाम ले रहे हैं और हम लेंगे 50 ग्राम पिस्ता। ये पिस्ता लेना ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। और फिर हम लेंगे ये 50 ग्राम काजू और 2 टेबलस्पून हम यहाँ तरबूज या खरबूज के बीज लेंगे जो काफ़ी न्यूट्रिशियस होते हैं। और साथ ही हम लेंगे 25 ग्राम किशमिश और ये रहे 100 ग्राम मखाने। और यहाँ पर हमने 2 टेबलस्पून खसखस ली है। और देखिए यहाँ पर मैंने 200 ग्राम गोंद लिया है। ये गोंद मार्केट में बहुत आसानी से मिलता है। देखिए ये इस तरह होता है, ये बारीक भी मिलता है और मोटा-मोटा भी मिलता है और जनरली ये Sardiyon के दिनों में बहुत आता है। तो ये जो गोंद होता है बड़ा ही फ़ायदेमंद होता है हमारी दांतों की हेल्थ के लिए, यानी जो टीथ हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है और हमारी याददाश्त मीन्स मेमोरी को भी बढ़ाता है। तो देखिए यहाँ हमने खोपरा लिया है, ये 100 ग्राम खोपरा है, यानी ग्रेटेड कोकोनट लिया हमने। मैंने इसे घर में ही ग्रेट किया था। देखिए मैंने इसे छिलके के साथ, यानी ऊपर की जो स्किन होती है उसके साथ इसे ग्रेट की, ग्रेट किया है, क्योंकि इसके भी काफ़ी बेनिफिट्स होते हैं। ठीक है, तो हमने इस गोंद को सबसे पहले थोड़ा सा कूट लेना है। आप चाहें तो इसे डायरेक्टली ऐसे भी फ्राई कर सकते हैं, लेकिन अगर कूट लेंगे तो बहुत ज़्यादा बेहतर रहेगा। ये अच्छी तरह से यानी कम्प्लीटली फ्राई होगा। और हाँ, याद रखिए जब भी आप गोंद को तलें तो पहले आप इसे थोड़ी देर धूप में सुखा लें ताकि ये बहुत अच्छी तरह से तला जाए, अंदर तक तला जाए, इसमें अंदर तक कच्चापन नहीं रहना चाहिए, इसीलिए आपने इसे धूप में थोड़ा सा सुखा लेना चाहिए। ठीक है, तो देखिए हमने गोंद को इस तरह से मीडियम साइज़ के टुकड़ों में तोड़ लिया है। तो अब देखिए हमने घी गरम किया, यहाँ पर हमने अच्छी तरह से घी को गरम कर लिया है। फिर उसके बाद हम इसमें डाल देंगे ये गोंद।
तो गोंद अच्छी तरह से फूल रहा है, उसे आराम से तलिए। पहले घी को बहुत अच्छी तरह से आपने गर्म करना है, फिर उसके बाद उसे आराम से मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लेना है। अब मैं फिर से गोंद डाल रही हूँ। गोंद डालकर हम इसे तल लेंगे और तल कर हम इसे निकाल लेंगे। अच्छी तरह से घी निकाल कर आप इसे निथार कर निकाल लीजिए। अब देखिए मैं थोड़ा सा बारीक गोंद तल रही हूँ, यानी जो गोंद बहुत ज़्यादा बारीक हो गया है वो तलना बहुत ज़्यादा आसान होता है, क्योंकि उसके अंदर कुछ भी सख्त नहीं रह जाता, तो इसीलिए बारीक गोंद करके तलना ज़्यादा आसान है और सेफ़ भी है। देखिए मैंने इसे इस तरह से बारीक किया। आप चाहें तो मिक्सर के जार में भी कर सकते हैं, लेकिन मिक्सर की ब्लेड टूटने का डर होता है, इसीलिए मैंने इसे इस तरह से हमाम दस्ते में बारीक किया है। तो इसे बारीक कीजिए और फिर तेज़ तेज़ आंच पर पहले घी को गर्म कीजिए, फिर मीडियम फ्लेम पर इसे फ्राई कर लीजिए। इस तरह से हमें मीडियम फ्लेम पर इस बारीक गोंद को भी फ्राई करके निकाल लेना है। बहुत जल्दी से, बहुत आसानी से ये फ्राई हो जाता है। देखिए कितना आसानी से ये फ्राई हो गया है और हाथ से चूरा भी बहुत जल्दी हो जाता है, यानी अगर हम अपने हाथों से इसे मसलेंगे तो ये चूरा भी बहुत जल्दी हो जाता है। अब हम घी में बादाम फ्राई कर लेते हैं, यानी जो नट्स हमने लिए थे वो भी हमें सारे फ्राई कर लेने हैं। तो मैं सबसे पहले बादाम फ्राई कर रही हूँ। आप चाहें तो सभी नट्स एक साथ फ्राई कर सकते हैं, लेकिन क्या होता है कि हर नट को फ्राई करने के लिए अलग-अलग टाइम लगता है, तो इसीलिए मैं इन्हें अलग-अलग टाइम पर फ्राई कर रही हूँ। देखिए मैंने बादाम फ्राई करके निकाल लिए, फिर मैं इसमें काजू फ्राई कर रही हूँ, क्योंकि बादाम के कंपैरिजन में काजू को कम वक्त लगता है, तो इसीलिए मैंने अलग-अलग फ्राई किया। अब इसके बाद पिस्ता फ्राई कर लीजिए। थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन हर चीज़ सही तरह से फ्राई हो जाती है अलग-अलग फ्राई करने की वजह से। तो देखिए हमने पिस्ते भी फ्राई करके निकाल लिए। उसके बाद घी को अच्छी तरह से गर्म कीजिए और उसके बाद ये मखाने फ्राई कर लीजिए। मखानों के तो बहुत ज़्यादा हेल्थ बेनिफिट्स हैं, आप इन्हें भी ज़रूर डालिए लड्डू में। आप चाहें तो लड्डू बनाएं या panjeri बनाएं, लेकिन इसमें मखाने ज़रूर डालें। और उसके बाद इसमें फ्राई कीजिए ये तरबूज के बीज, इसके भी काफ़ी हेल्थ बेनिफिट्स हैं।
अब देखिए उसी घी में हम फ्राई करेंगे ये किशमिश। देखिए किशमिश जब इस तरह फूल जाती है तो समझ लीजिए ये अच्छी तरह से फ्राई हो गई। फिर उसके बाद आप इसे निकाल लीजिए। अब मैं एक पैन को गरम कर रही हूँ और उसमें मैं खसखस को हल्की आंच पर भून लूँगी, यानी बहुत ही लो फ्लेम पर हम इसे भूनेंगे क्योंकि खसखस बहुत जल्दी जल जाती है, ठीक है। तो इसीलिए बहुत धीमी आंच पर इसे भून कर निकाल लीजिए। फिर थोड़ा सा घी गरम कीजिए और घी गरम करने के बाद उसमें आप ये नारियल को भून कर निकाल लीजिए। आप चाहें तो इसे फ्राई करके भी निकाल सकते हैं, लेकिन मैं थोड़े से घी में इसे फ्राई कर रही हूँ, ठीक है। उसके बाद आपने देखिए घी गरम करना है और उसमें एक कप गेहूं का आटा भून कर निकाल लेना है। इस तरह से गेहूं का आटा हमें इसमें भूनना है घी के साथ, ठीक है। मैंने इसमें तीन टेबलस्पून घी डाला था, देसी घी हम यूज़ कर रहे हैं, उसी में मैं ये सब चीज़ें फ्राई कर रही हूँ, ठीक है। तो देखिए अब हमारे पास भुना हुआ गेहूं का आटा है, भुनी हुई खसखस है और फिर ये हमारे पास फ्राई की हुई किशमिश है और ये फ्राई किया हुआ गोंद है। देखिए यहाँ मैंने बारीक किया हुआ गोंद फ्राई किया और ये मोटा गोंद है फ्राई किया हुआ। देखिए बारीक गोंद कितना जल्दी हाथों से में बिल्कुल बारीक मसले जाता है, यानी बहुत ही बारीक चूरा हो जाता है। मोटा गोंद भी बहुत जल्दी बारीक हो जाता है, लेकिन कभी-कभी क्या होता है अगर ये कच्चा होगा तो इसके अंदर कुछ गोंद का दाना रह जाता है, मीन्स सख्त रह जाता है। इसीलिए बेहतर होगा कि आप बारीक करके इसे फ्राई करें। देखिए यहाँ पर मैंने घी में भुना हुआ खोपरा है और बादाम, काजू, पिस्ते वगैरह ये सारे यहाँ पर हैं। तरबूज के बीज भी जो मैंने फ्राई किए थे, और यहाँ पर हैं तले हुए मखाने। अब हम क्या करते हैं, ये जो सारे नट्स हैं हमने फ्राई किए हुए, उन्हें हम थोड़ा सा दरदरा पीस लेते हैं। तो ये सारे नट्स को आप दरदरा पीस लीजिए। देखिए मैंने यहाँ पर इसे दरदरा पीस लिया है और उसके बाद गोंद को भी मैं इस तरह से बारीक कर लूँगी। किसी लकड़ी की घोटनी की मदद से आप इस तरह से इन्हें बारीक कर लें। गोंद को बारीक कर लीजिए। मखानों को भी थोड़ा सा दरदरा पीस लीजिए। तले हुए मखाने मैंने दरदरे पीस लिए हैं। अब सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। सभी चीज़ें मिक्स हो गई। अब हमारा क्या काम क्या होगा, ये असल काम है। हम क्या करेंगे, इस मिक्सचर को गिन लेंगे। किसी कप से आप गिन लीजिए। देखिए मैं यहाँ पर इस कप से ये गिन रही हूँ। ये टोटल पाँच कप हुआ है। जो सारा मिक्सचर था, यानी जो सारे ड्राई फ्रूट्स, नट्स वगैरह थे, वो टोटल पाँच कप हुए। तो हम लेंगे दो कप गुड़। सेम कप से हमने दो कप गुड़ लेना है, यानी पाँच कप मिक्सचर के लिए हम लेंगे दो कप गुड़।
यानी नियर अबाउट फोर्टी परसेंट हम गुड़ लेंगे। तो हमने गुड़ एक कढ़ाई में डाला, उसमें हमने आधा कप पानी डाल दिया। गुड़ पिघलने के लिए हम बस आधा कप पानी डालेंगे, ज़्यादा पानी डालने की ज़रूरत नहीं और ना ही इसे ज़्यादा पकाने की ज़रूरत है। गुड़ को पहले पिघलने दीजिए और जब जैसे ही गुड़ पिघलता है उसके बाद बस गिन कर दो मिनट इसे पकाइए। दो मिनट तक इसे पकने दीजिए, ज़्यादा ना पकाइए वरना ये काला हो जाता है। उसके बाद इसमें हाफ टी स्पून इलायची पाउडर डाल दीजिए और अच्छी तरह से इसे मिक्स कीजिए। देखिए ये गुड़ अच्छी तरह से पक गया है। अब हम क्या करेंगे, इस चाशनी को गैस पर से उतार के इस मिक्सचर में डाल देंगे। हमने इस चाशनी को इस मिक्सचर में ऐड किया, अच्छी तरह से मिक्स कीजिए और अपने हाथों को पहले साफ धोइए और उसके बाद इस तरह से इसके लड्डू बना लीजिए। बहुत आसान है इस तरह के लड्डू बनाना। देखा आपने, बहुत आसानी से ये लड्डू बन जाते हैं। ये शुरुआत में थोड़े से नर्म और इस तरह से घी वाले लगते हैं, लेकिन थोड़ी देर यानी एक एक दो घंटे के बाद बिल्कुल ये हवा खाने के बाद सूख जाते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त है, बहुत ज़्यादा मज़ेदार है। आप इसे बनाकर ज़रूर देखिए, इंशाल्लाह आपको बहुत काम आएंगे। आप इन लड्डुओं को किसी एयर टाइट कंटेनर में भर कर रखिए, एक महीने तक बिल्कुल ख़राब नहीं होंगे। आप एक महीने तक हर रोज़ सुबह में इसे एक लड्डू के साथ एक गिलास दूध पीजिए, आपकी हड्डियाँ मजबूत होंगी, आपकी इम्यूनिटी बढ़ जाएगी, बहुत ही आपकी सेहत के लिए फ़ायदा होगा। तो कहिए कैसा लगा आपको ये लड्डू, पसंद आया ना? देखिए इसका टेक्सचर कितना अच्छा है, जैसा हमें चाहिए था बिल्कुल वैसे ही है और इतना ज़्यादा मज़ेदार है कि अगर आप एक खाना चाहेंगे तो आप अपने आप को रोक नहीं सकेंगे, दो चार खा लेंगे। ठीक है, तो आप इसे बनाकर ज़रूर देखिए, इंशाल्लाह आपको ये बहुत पसंद आएंगे। तो मिलती हूँ फिर इंशाल्लाह एक नई और यूज़फुल रेसिपी के साथ। Thanks for watching.